चलो जी, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। <clears throat> क्या चल रहा था हमारा? बेसिक्स, और बेसिक्स में सात पॉइंट तो हम कर चुके थे, थ्योरी भी था, कुछ एकाध शायद प्रैक्टिकल भी रहा होगा, पर अब जो करने जा रहा है वो है पॉइंट नंबर एट, ठीक है जी। और उसका उससे क्वेश्चन आए हुए हैं। तो आज जो सेकंड ब्रेक के बाद अब आपका इंपॉर्टेंट एरिया स्टार्ट हो रहा है। तो सर बात करें, यस, अगर हम बात करें तो अब हम करने जा रहे टॉपिक, लिखना नहीं है, लिखा हुआ है, जिसका नाम है एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, ठीक है। पहली बात ये बताओ, वैल्यू से क्या समझते हो आप? वैल्यू सर, वैल्यू का मतलब अगर हम कोई चीज खरीदते हैं, प्राइस अलग होता है। अगर मैं कहता हूं कि मान लो इस कैलकुलेटर की बात करो तो इस कैलकुलेटर का प्राइस हो सकता है कि मार्केट में 200 हो, पर हो सकता है कि मेरे लिए इसकी वैल्यू, क्योंकि आज एग्जाम है और आज ही मुझे कैलकुलेटर चाहिए और कहीं मिल नहीं रहा है, तो मेरे लिए इसकी वैल्यू कुछ और हो सकती है। It means value person to person अलग अलग हो सकता है, किसी भी चीज का वैल्यू पर्सन टू पर्सन अलग अलग हो सकता है। इट मीन्स बेटे सिंपल सी बात है, आप कोई भी चीज ले लो, अगर मैं सब्जी ही लेने जाता हूं तो वो जो सब्जी बेच रहा है वो कुछ और रेट बता सकता, प्राइस, पर मैं बार्गेनिंग करूं तो मेरे लिए वैल्यू हो सकता है वो दस रुपए किलो और किसी के लिए बारह रुपए किलो। वैल्यू अलग चीज है, वैल्यू हम खुद डिसाइड करते हैं और प्राइस अलग चीज है, ठीक है। मेरे ख्याल से सीए फाइनल लेवल पे मुझे इस बात पर लेक्चर नहीं देना चाहिए। हमें क्या पढ़ना है, हम वैल्यू निकालने की कोशिश कर रहे हैं किसका, ऑप्शन का, ठीक है। और वैल्यू अभी का नहीं, एक होता है प्रेजेंट वैल्यू। मैं प्रेजेंट वैल्यू की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक्सपेक्टेड वैल्यू की बात कर रहा हूं। एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब सर, एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब हो गया अभी का नहीं, फ्यूचर का। बिल्कुल, अब सुनोगे, मान लो कॉल ऑप्शन है, एक्सरसाइज प्राइस है रुपीज फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा? जब प्राइस बढ़ेगा, ओके। और मैच्योरिटी पीरियड है आज से तीन महीने बाद।
और तीन महीने बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि जो शेयर का प्राइस है वो पाँच सौ तीस रुपए हो सकता है। आज क्या प्राइस है? आज के प्राइस से मुझे मतलब नहीं है, मैंने आपको एक्सरसाइज प्राइस दिया है फाइव हंड्रेड से ऊपर, ऑप्शन है कॉल ऑप्शन। तीन महीने बाद एक्सपेक्टेशन है मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस, इसको मैं एक्सपेक्टेड प्राइस बोल दूं, यस, या प्राइस बोल देता हूं, प्राइस फाइव थ्री जीरो हो सकता है, हालांकि एक्सपेक्टेड प्राइस ही है। तो उस हिसाब से मेरा ऑप्शन जो है, मैं जो सोच रहा हूं मेरे हिसाब से, बोलो बेटे बोलो कितना रुपए का फायदा हो सकता है? आज तो होगा नहीं, तीन महीने बाद कितने का फायदा हो सकता है? सर तीन महीने बाद तो तीस रुपए का फायदा हो सकता है। ये सर इंट्रिंसिक वैल्यू ही है। हाँ, ये इंट्रिंसिक वैल्यू आज का वैल्यू नहीं है, ये फ्यूचर का वैल्यू है। उस इंट्रिंसिक वैल्यू को आप एक्सपेक्टेड वैल्यू बोल रहे हो। कुछ नहीं, इंट्रिंसिक वैल्यू पर इंट्रिंसिक वैल्यू कब का? फ्यूचर का। फ्यूचर का इंट्रिंसिक वैल्यू, उसको हम क्या नाम दे रहे हैं? एक्सपेक्टेड वैल्यू। यहां तक ठीक है? ठीक है सर। सर अगर प्राइस फाइव थर्टी नहीं हुआ, फाइव वन जीरो हुआ तो, तो बताओ एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन दस रुपए। सर प्राइस अगर फोर नाइन जीरो हुआ तो एक्सपेक्टेड वैल्यू कितना? सर दस रुपए का लॉस हो जाएगा, गलत बात है सर, जीरो। ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करेंगे सर। ऑप्शन खरीदेगो, खरीदेगो, खरीदोगे क्यों? खरीद लिया है, उसके बाद एक आध दो चार दस, दस दिन बाद मैं सोच रहा हूं कि देखूं एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन क्या है। अगर चार सौ नब्बे हुआ तो मैं ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करूंगा, तो क्या मेरे ऑप्शन का एक्सपेक्टेड वैल्यू, अ, माइनस में आ जाएगा? आ ही नहीं सकता। आंसर क्या आएगा? जीरो। इट मीन्स ऑप्शन का एक्सपेक्टेड वैल्यू कभी भी नेगेटिव हो नहीं सकता। ठीक है, यहां तक सर शुद्ध हिंदी में आप ये बोल रहे हो expected value is equal to call option का market price on maturity minus exercise price. Yes, R zero minus होगा नहीं। ठीक है सर, तो इसमें समझाने वाली क्या बात है? समझाने वाली है। अब मैं इसको समझाता हूं, थोड़ी सी बात समझाता हूं। सर क्या लिखने वाली बात, क्या लिखने वाली ये बात मैं बाद में समझाऊंगा, पहले इस एग्जाम्पल से, एग्जाम्पल नंबर दिख रहा है, बुक खोलिए, एग्जाम्पल नंबर फाइव आपके सामने है, और एग्जाम्पल नंबर फाइव को ठीक से समझने की कोशिश कर दे, बहुत गहराई से समझेंगे। अगर एग्जाम्पल नंबर फाइव हो गया तो आपकी बुक में ना दो तीन क्वेश्चन है, तो उसमें हमको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। और सुनो, एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन, ठीक।
चलो पढ़ते एग्जाम्पल नंबर फाइव, ऑप्शन कौन सा है? कॉल ऑप्शन, ठीक है जी। और एक्सरसाइज प्राइस है 500 माइनस, मतलब ये हुआ कि 500 रुपए से ऊपर होगा शेयर का प्राइस तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। हाँ जी, पीरियड है थ्री मंथ्स और प्राइस और मैच्योरिटी हो सकता 520 भी हो सकता, 530 भी हो सकता, ये सब बताया और प्रोबेबिलिटी बताया। आपसे बोला एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन। मैं दूसरी चीज और पूछ रहा हूं, लिख लेना, expected price of share, share का एक्सपेक्टेड प्राइस निकालिए। याद है जो मैंने बेसिक क्लास करवा रखा था जिसमें मैंने आपको प्रोबेबिलिटी समझा रखा है, क्या उसमें मैंने आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना सिखाया था? हाँ। कैसे निकालते थे बेटे? ये जो प्राइस है इसको हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आएगा? एक्सपेक्टेड प्राइस। वहां भी ऐसे ही कुछ था, रिटर्न लिखा रहता था, तो रिटर्न को अगर हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दे तो क्या आ जाएगा? एक्सपेक्टेड रिटर्न। कुछ था ही नहीं इसमें। तो मैं सबसे पहले मुझे एक्सपेक्टेड प्राइस निकालना, इसमें लिखा नहीं, मैंने एक पॉइंट ऐड कर दी। तो चले लिखे क्या? यस, पहला काम करें sir, expected price of share, expected price of share, तो 520 into point three plus five two zero into point three plus five three zero into point two plus five one zero into point one plus four nine zero into point three plus four eight zero into point one. Sir ये तो हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न पहले भी निकाला है। जी हाँ, five two zero into point three M plus five three zero into point two M plus, तो सर ये आ गया रुपीज फाइव जीरो एट। ठीक है, प्राइस निकालने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। दूसरा, अब मुझे करना है एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन। अब ध्यान से समझने वाली बात है बेटे, Expected value of option. ठीक है, अब सुनना है यहाँ से। सर ये क्यों समझा रहे हैं? तो आ गया ना सर आंसर आठ रुपए है। बेटे समस्या यही तो है। अब सुनो, कुछ लोगों का ये कहना है सर आप ये, सर ये प्राइस कब का है ये बताइए। ये प्राइस है तीन महीने बाद का। क्या सर ये एक्सपेक्टेड प्राइस है? हाँ बेटे एक्सपेक्टेड प्राइस है। तो सर हो गया फिर तो। क्या प्राइस ज्यादा है? यस, अगर ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे तो हमें आठ रुपया का फायदा, सीधी सी बात है। अगर आठ रुपए का फायदा तो sir expected value of option दिख रहा है हमको। Expected value of option is equal to five. लिखना नहीं है, अच्छा लिख लिया है सर, तो काटना पड़ेगा आठ रुपए। एक तो ये सोचना है लोगों का, और क्या सोचना है लोगों का। अब देखो, देखो दूसरा क्या सोच, दूसरी सोच ये है कि यहाँ देखना ध्यान कि सर इसको देखते हैं ना हम इंडिविजुअल देखते हैं, हम एक साथ क्यों कर रहे हैं, हम इंडिविजुअल कर सोचते हैं। और इंडिविजुअल ऐसा सोच सकते हैं कि सर अगर पाँच सौ बीस रुपए होता है तो हमें बीस रुपए का फायदा है, ठीक, बीस का भी फायदा हो सकता है। सर पाँच सौ तीस होता है तो तीस रुपए का भी फायदा हो सकता है। ग्रॉस पे ऑफ बोलते हैं, ग्रॉस पे ऑफ बोलूं तो ज्यादा अच्छा, पे ऑफ। सर अगर पाँच सौ दस हुआ तो दस रुपए का फायदा। सर फोर नाइन जीरो हुआ तो क्या करेंगे, ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, जीरो और यहाँ पे जीरो। ठीक है, ठीक है बोलो, ठीक है। बीस रुपए का भी पे ऑफ मिल सकता है, तीस का भी पे ऑफ मिल सकता है, दस का भी पे ऑफ मिल सकता है, या फिर जीरो जीरो। क्या प्रोबेबिलिटी है बीस रुपए का फायदा होने की? सर प्रोबेबिलिटी है पॉइंट टू, और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है पॉइंट टू, और इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट वन, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन। कुछ लोगों का ऐसा सोचना है। और क्या इसका आंसर और ये वाला आंसर एक ही आएगा? देख ही लेते हैं। बीस इंटू पॉइंट टू तो कितना आ गया चार, यहाँ कितना आ गया छह, यहाँ कितना वन, यहाँ जीरो और यहाँ जीरो, चार छह दस और एक ग्यारह, ग्यारह रुपए आ रहा है सर, और यहाँ आठ रुपए। कौन सा सही है? ग्यारह ही आ रहा ना, छह चार, हाँ ग्यारह रुपए। कौन सा सही है? ये वाला सही है कि ये वाला सही है? आठ रुपए सही है कि ग्यारह रुपए सही है? बस यही मुझे बता दो, बात खत्म।
सर ये तो सही लग रहा है, और इस, ये इस, बेटे इसमें एक समस्या है, मेरी बात समझो, ये आपको सही लग रहा है लेकिन इसको अगर आप आठ रुपए को सही मानते हो ना, इसका मतलब समझो, इसका मतलब ये है कि आप ये सोच रहे हो, आप ये कह रहे हो कि सर हम ये वाला ऑप्शन लैप्स भले ही हो गया लेकिन हमारा जो पे ऑफ है वो नेगेटिव, हमें माइनस दस का लॉस है और यहाँ हमें माइनस बीस का लॉस है, माइनस दस का माइनस बीस का, ठीक है, ऐसा है, जबकि ऐसा हो नहीं सकता। ऑप्शन है ना भाई, आप ये बोलोगे ऑप्शन, देखो जनरली अगर आप ऐसे कैलकुलेट कर रहे हो इसका मतलब होता है कि सर हमें ऊपर प्राइस ऊपर गया तो प्रॉफिट और प्राइस नीचे गया तो लॉस, इसका मतलब ये है। लेकिन सर ऑप्शन में ऐसा नहीं होता, प्राइस ऊपर जाने से प्रॉफिट पे ऑफ पॉजिटिव और नीचे गया तो नेगेटिव होता नहीं है, ठीक है। अगर ऐसा करते हम, सॉरी, अगर हम यहाँ दस और यहाँ बीस ले लेते हैं तो यहाँ जाएगा तीन रुपए माइनस में और यहाँ जाएगा दो रुपए माइनस में। नहीं गड़बड़ हुआ है, ये तीन रुपए है इसलिए यहाँ छह रुपए, सॉरी छः छः बारह, यहाँ तेरह रुपए, पंद्रह रुपए, छः छः बारह, तेरह आ रहा था, तेरह में से तीन गया और दो गया तो यहाँ कितना है, तेरह में से पाँच गया आठ, ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, यहाँ प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री लेना था मुझको, ठीक है, चलता है। तो अगर उस हिसाब से देखूँ तो अगर मैं यहाँ टेन लिखूं और माइनस ट्वेंटी लिखूं तो हमारा आंसर मैच हो जाएगा, यहाँ भी कितना आठ है और यहाँ भी कितना आठ है, मैथमेटिकली मैच हो गया। पर भाई ये वाला पार्ट आप गलत कर रहे हो, माइनस हो नहीं सकता पे ऑफ, माइनस हो नहीं सकता तो फिर यहाँ जीरो लिखना पड़ेगा, जीरो। तो एग्जैक्टली आंसर क्या आएगा, एग्जैक्टली छः छः बारह और एक तेरह रुपए आंसर आएगा एग्जैक्टली, ठीक है। हाँ सर समझ में आ गया। करना कैसे एक्सपेक्टेड वैल्यू, ऐसे नहीं कर सकते sir, expected value of option करना है तो हमें ऐसे ही करना पड़ेगा। मतलब क्या सर ये गलत है, ये गलत है सर, इसको काट ही दो ना यहाँ से, मैंने तो पहले ही बोला था लिखना मत करके, हम ऐसे नहीं कर सकते, ठीक। तो सर करना कैसे होगा, अब मैं यहाँ करवा रहा हूँ टेबल बना के प्रॉपर प्रेजेंटेशन में करना, आठ नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है। बनाए टेबल, यही बना देना, एक तो आ जाएगा मार्केट प्राइस, दूसरा एक्सरसाइज और नॉट, तीसरा ग्रॉस पे ऑफ, चौथा प्रोबेबिलिटी, ठीक है, मार्केट प्राइस। उसके बाद मार्केट प्राइस के बाद क्या लिखेंगे सर, एक्सरसाइज और नॉट, ठीक है, उसके बाद gross pay off, intrinsic value बोलूँगा ना तो आप कंफ्यूज हो जाओ, ग्रॉस पे ऑफ, उसके बाद, उसके बाद प्रोबेबिलिटी, और फिर ग्रॉस पे ऑफ को मल्टीप्लाई किससे करेंगे, प्रोबेबिलिटी से। प्राइस कितना हो सकता है सर, 520 भी हो सकता है, और सर 530 भी हो सकता है, और क्या हो सकता है, 510 भी हो सकता है, और कितना 490 भी हो सकता है, और कितना 480 भी हो सकता है। बताओ 520, 500 से ऊपर होगा तो एक्सरसाइज, तो बताओ एक्सरसाइज होगा कि नहीं, यस। ग्रॉस पे ऑफ कितना आएगा, 20। यहाँ भी क्या हो जाएगा, यस। ग्रॉस पे ऑफ कितना आएगा, 30। यहाँ भी क्या हो जाएगा, yes. Gross, gross pay off आएगा 10, और यहाँ नो, 0, और यहाँ भी नो। प्रोबेबिलिटी दिखा हुआ है point three, point two, point one, point three और पॉइंट वन। तो यहाँ जाएगा 6 और यहाँ भी आ गया 6 और यहाँ आ गया 1, यहाँ 0, यहाँ 0, तो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन कितना आ गया, 13 रुपये। ठीक, ठीक है सर। इतना सारा मैंने लेक्चर क्यों दिया? मैंने लेक्चर इसलिए दिया ताकि आपको समझ में आ जाए कि एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन कैसे निकाला जाता है, और इंपॉर्टेंट है कि हम ऐसे नहीं निकाल सकते 508 माइनस 500। इसी पर मेरा फोकस था क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने यही गलतियां किया था। ठीक है, चले जी आगे एक एग्जांपल और करते हैं, कौन सा था, कॉल ऑप्शन का। उसमें आप समझाना कुछ नहीं है, बस एग्जांपल बनाना तो मेरे साथ साथ बना लीजिए। कौन सा एग्जांपल रहेगा, पुट ऑप्शन का। ये क्वेश्चन है और थोड़ा सा जल्दी से बनाएंगे इसको, इसमें मुझे समझाना ज्यादा कुछ नहीं। ऑप्शन है पुट ऑप्शन, मतलब एक्सरसाइज प्राइस है 200, 200 से नीचे जाएगा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे। 2 मंथ है, मैच्योरिटी का प्राइस दे रखा और एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन दिया। तो प्रॉपर मेरे साथ साथ देखते चलो, बनाओ, कौन पहले बनाता हो जाए। ठीक है sir, calculation of expected value of पहला कॉलम कौन सा, मार्केट प्राइस, दूसरा एक्सरसाइज और नॉट, तीसरा gross pay off, probability into gross pay off. ठीक है, Market price. Exercised or not, gross payoff, probability, gross payoff into probability. ठीक है सर, प्राइस क्या क्या हो सकता है? 170, 180, 200, 220 और 160। 200 से कम होगा तो एक्सरसाइज, तो यहाँ क्या एक्सरसाइज होगा? यस, 30 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ, यहाँ भी यस, 30 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ, यहाँ नो, 0, यहाँ भी नो, 0 और यहाँ यस, 40 रुपए। प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है point one five, point one zero, point zero five. मेरे ख्याल से आंसर आ गया होगा आप लोगों का। Four point five zero, two zero zero, sixteen, तो ये आ गया सर जी 22.50 और इसका नाम क्या है? एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन। ठीक है, क्या बहुत ज्यादा मुश्किल है? नहीं सर, आराम से हो सकता है। ठीक, तो चले आगे क्वेश्चन बनाएँ, ऐसे क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम में आए हुए। क्वेश्चन नंबर 5, और क्वेश्चन नंबर 5 आपको दिख रहा है कहाँ का क्वेश्चन उठाया गया है, तो ये आपके सामने है। जो क्वेश्चन है वो स्टडी मटेरियल न्यू सिलेबस का और प्रैक्टिस मैनुअल। तो प्रैक्टिस मैनुअल क्या होता है? प्रैक्टिस मैनुअल पुराने जमाने में जब ओल्ड सिलेबस था उसमें प्रैक्टिस मैनुअल चलता था, उसमें भी यही क्वेश्चन डाला हुआ था ऑलरेडी और उसी का क्वेश्चन उठाकर इसमें डाला गया। ठीक है, अभी तो प्रैक्टिस मैनुअल है नहीं है आपका, सिर्फ स्टडी मटेरियल है। क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन आसान है, बस एक पॉइंट में दिक्कत होती है बच्चों को, वो पॉइंट मैं डिस्कस करूँगा, बाकी क्वेश्चन, क्वेश्चन भी बना लेंगे फिर क्या करेंगे, टाइम टाइम है हमारे पास, तो मेरे पास क्वेश्चन भी नहीं। देखते क्या लिखा हुआ।
लिखा equity shares of P Q R is presently quoted 320। इसका मतलब यह हुआ कि अभी शेयर का प्राइस कितना दिया हुआ 320। हालाँकि अभी शेयर के प्राइस हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर वो इंट्रिंसिक वैल्यू मानता, माँगता तो अलग बात होती। The market price of the share after 6 month, बोल रहा है 6 माह बाद शेयर का प्राइस ये, ये हो सकता है। मार्केट प्राइस दिया, प्रोबेबिलिटी दिया। कौन सा ऑप्शन है? Put option. स्ट्राइक प्राइस कितना है? 300, मतलब 300 से कम होगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। बस बच्चों को जो प्रॉब्लम थी वो इस बात से प्रॉब्लम थी, रिटर्न शब्द लिखा हुआ है और रिटर्न शब्द लिखा हुआ तो बच्चों का ये कहना है कि स-, हालाँकि you are required to find out the expected value of option at maturity that is 6 month, तो उसमें कोई समस्या नहीं है। बच्चों को समस्या सिर्फ इसमें थी कि सर रिटर्न शब्द लिखा हुआ है और रिटर्न शब्द लिखा, अभी तक तो आप बोल रहे थे ऑप्शन बाई करेंगे तो हमें कितने का पे ऑफ, अ, मिलेगा, अब तो इसको देना पड़ेगा ना भाई, चाहे ऑप्शन होल्डर हो चाहे ऑप्शन राइटर हो, अगर आप दोनों को ऐसा लग रहा है कि प्राइस ये हो सकती, दोनों को ऐसा लग रहा है कि प्रोबेबिलिटी ये हो सकती, तो दोनों के लिए वैल्यू तो एक जैसा आएगा। सर समझाने की कोशिश करो, और समझाने की कोशिश किया, बड़ी सिंपल सी चीज है। अगर कोई मेरे पास आता है और मेरे लिए मेरा, मेरा ये मानना है कि इसकी वैल्यू मेरे लिए 20 रुपए, मैं 20 रुपए से ज्यादा मैं नहीं खरीदूँगा, मेरे लिए मैं 20 रुपए से ज्यादा नहीं दूँगा क्योंकि मुझे मालूम है ये 20 रुपए से ज्यादा की वैल्यू है नहीं। जो बेच रहा है वो भी तो सोच रहा होगा कि यार इसको मैं बेचूँगा तो मेरे लिए इसकी वैल्यू 20 रुपए है और 20 रुपए से कम मैं नहीं लूँगा। तो बस बात मैं वही समझा रहा हूँ, जब दोनों के एक्सपेक्टेशन एक जैसा, चाहे ऑप्शन होल्डर हो चाहे ऑप्शन राइटर, ये एक्सपेक्टेशन किसका है? ऑप्शन राइटर का। तो ऑप्शन राइटर भी तो सोच रहा है ना यार कि अगर 180 हुआ तो मुझे देना पड़ेगा, पुट ऑप्शन है, 260 हुआ तो चलो ये इसमें भी देना पड़ेगा, 280 तो मुझे, मैं इस, इसकी वजह से मेरे जेब से कितना पैसा जाने वाला, ये निकाल लिया। इट मीन्स जो जाने वाला, इट मीन्स इसके लिए, मेरे लिए इसकी वैल्यू वही है, मेरे पास रखी हुई है ये चीज और इसकी वजह से मेरे पास जाने वाला है, मैं राइट बेचने वाला हूँ तो कम से कम मेरे पास से जितना पैसा जाने वाला उतना ही मैं पैसा सामने वाले से वसूल करूँगा। बात बस इतनी सी है। कुछ बच्चों का ये कहना सर यहाँ तो उसके पास से पैसा जाने वाला है तो जो वैल्यू है वो तो नेगेटिव में निकलेगी। क्या बात कर रहे हो यार, वैल्यू कैसे नेगेटिव में निकल जाएगी? ठीक है, वैल्यू एक जैसे ही आएगा। मैं क्या सोचूँगा, मैं ये सोचूँगा कि जो ऑप्शन खरीद रहा है उसको कितना फायदा होगा और जितना उसको फायदा होगा उतना मैं सामने वाले से वसूल करूँगा। इट मीन्स मेरे लिए इस पेपर की वैल्यू उतनी ही होगी। ठीक है सर, इस, इस शब्द की वजह से प्रॉब्लम। सर तो भी अगर हमको इस शब्द में प्रॉब्लम है तो फोन करना मुझे, बात करेंगे हम लोग, ठीक है, और ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। चले करेगी काम, यस। अब एक नए पेज में काम करते हैं।
Expected value of option. एक तो आ जाता है मार्केट प्राइस, उसके बाद एक्सरसाइज और नॉट, उसके बाद ग्रॉस पे ऑफ, उसके बाद प्रोबेबिलिटी और gross pay off into probability. Market price, exercised और not, gross pay off, probability. Gross pay off को मल्टीप्लाई किससे करेंगे? प्रोबेबिलिटी। ठीक है सर, मार्केट प्राइस क्या क्या हो सकता है? 180, 260, 280, तो 80, 260 और 280, 320 और 400। ठीक है, पुट ऑप्शन है 300 से कम होगा तो ही एक्सरसाइज होगा। तो क्या यहाँ एक्सरसाइज होगा सर? यस। ग्रॉस पे ऑफ कितने का? 120। यहाँ भी यस, ग्रॉस पे ऑफ कितने का? 40। यहाँ भी यस, ग्रॉस पे ऑफ 20 का, और यहाँ नो, और यहाँ भी नो, तो यहाँ 0, यहाँ 0। सिंपल है वैसे माना। अब बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की, point one, point two, point five, point one, point two, point five, उसके बाद है पॉइंट वन और पॉइंट वन। मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ जाएगा 12 रुपए और यहाँ चार दूनी आठ रुपए और यहाँ 10 रुपए और यहाँ 0 और यहाँ 0, दैट्स इट। तो 12 8 20 और 10 30। और इसका नाम क्या है? इसका नाम है एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन।
बताओ क्या इतना आसान क्वेश्चन आपको मिल सकता है? नहीं सर, सिंपल क्वेश्चन। चले जी आगे। हाँ सर, अब चलते हैं फिर से। एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में भी आया हुआ है, एमटीपी में भी डला था। कब की एमटीपी में डला था सर ये? ये एमटीपी में डला था मार्च 2022, सॉरी। इसके अलावा स्टडी मटेरियल में भी है, न्यू सिलेबस में, इसके अलावा प्रैक्टिस मैनुअल में भी है, और इसके अलावा एग्जाम में भी आया साहब। समझ रहे हो ना आप? हाँ सर समझ गए। 3 पॉइंट है, और पूछा भी एग्जाम में 8 नंबर का आया था। 8 नंबर तो मायने रखते भाई सीए फाइनल लेवल पे। बात करें क्या बोल रहा है जरा देखते हैं। You as an investor had purchase 4 month, और इंपॉर्टेंट है हमारे पास कॉल ऑप्शन लिखा हुआ, call option on the equity shares of X limited at of rupees 10। Sir ये 10 रुपए क्या है? जो कॉल ऑप्शन आप खरीद रहे हो उसके लिए पैसे तो देना पड़ेगा, और कितना पैसा दिया जा रहा है? 10 रुपए देंगे बोल रहा है। ठीक है भाई, 10 रुपए मतलब प्रीमियम है ना सर? हाँ जी प्रीमियम है। आज मार्केट प्राइस कितना है? 132। आज के मार्केट प्राइस से हमें कोई लेना देना नहीं है। एक्सरसाइज प्राइस कितना है ये काम कीजिए 150, तो यहाँ लिख लेता हूँ एक्सरसाइज प्राइस है 150 से ऊपर, मतलब कॉल ऑप्शन। आपको लग रहा है कि प्राइस जो है वो 120 से 190 के बीच में जाएगा, मतलब 120 भी हो सकता है, 140 भी हो सकता है, 150 बताएगा, ये बताया और उसकी प्रोबेबिलिटी भी बता दी। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट वो आपसे पूछ रहा है expected share price at the end of 4 month, क्या निकाला जा सकता है? यस सर। क्या पहले भी निकाला है? 8 नंबर का क्वेश्चन आया था, बताओ साहब निकाले क्या? Yes. Expected share price at the end of 4 month. 120, 140, 160।
सौ बीस इंटू पॉइंट जीरो फाइव, एक सौ चालीस इंटू लिख लेंगे, एक सौ साठ इंटू एक सौ नब्बे होगा इसके बाद दो सौ, एक सौ अस्सी और एक सौ नब्बे। ठीक है, प्रोबेबिलिटी कितना, point two, point five, point one, point one five. ठीक है, आंसर हो जाएगा एक सौ बीस into point zero five M plus एक सौ चालीस इंटू पॉइंट एक सौ अस्सी into point one M plus एक सौ नब्बे इंटू पॉइंट, तो सर ये आ गया rupees one sixty point five zero. ठीक है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू क्या पूछ रहा है, पॉइंट नंबर टू इंपॉर्टेंट है, ये इस पॉइंट में फंसे हैं बच्चे। वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन, फिर से निकालना कॉल ऑप्शन का value at the end of four month. ये शब्द क्या लिखे, if the exercise price prevails, तो इसका मतलब क्या है, if the, if the exercise price prevail, इसका मतलब ये है कि साहब अब भी एक्सरसाइज प्राइस कितना है 150, और जब फोर मंथ का एंड हो जाएगा उस दिन भी प्राइस 150 ही रहेगा। अभी भी 150 है और उस दिन भी जो मार्केट प्राइस रहेगा वो 150 ही रहेगा। एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स का मतलब एक्सरसाइज प्राइस ही मार्केट प्राइस होगा मैच्योरिटी को। अब बताइए expected price of, expected value, value of option कितना होगा, दिख रहा है जीरो। बस इस लाइन की वजह से परे-, परेशानी है। ठीक है जी, तो करें पॉइंट नंबर टू, सीधा लिख रहा हूं।
Value of option is equal to 150 minus 150 is equal to, sir इसको इसमें कहानी किससे नहीं लिखेंगे कि एक्चुअली एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स का मतलब होता है कि जो ये कुछ नहीं लिखा है, सजेस्टेड आपके पास आईसीएआई का सॉल्यूशन दिख रहा होगा, उसने भी ऐसे ही कर रखा है, ठीक है जी। अब पॉइंट नंबर कौन सा कर ले, थ्री। थ्री में क्या पूछा, थ्री इंपॉर्टेंट है। In case the option is held to its maturity, अगर हम ऑप्शन मैच्योरिटी तक हेल्ड करते हैं तो बताइए expected value of call option क्या होगा। सर मैच्योरिटी का प्राइस क्या होगा, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, मतलब वैसे ही करना है। Yes, expected value of option मतलब ऐसे ही करना। तो सर ये तो हम कर लेंगे, करो आप भी करो मैं भी करता हूँ, देखते कौन पहले करता है। और मैं जानता हूँ मैं ही पहले करूंगा, क्यों? क्योंकि आप टू की स्पीड से देख रहे होगे। एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, पहला column market price, exercise और not, gross pay off, probability into gross pay off, ठीक है, ठीक है। मार्केट प्राइस, एक्सरसाइज और not, gross pay off, probability, gross pay off into probability. Market price कितना हो सकता है सर? 120 भी हो सकता है, 140 भी हो सकता है, 160 भी हो सकता है, 180 भी हो सकता है और 190 भी हो सकता है। एक्सरसाइज प्राइस है 150, ऑप्शन कौन सा है? पुट की कॉल, कॉल ऑप्शन है ना, इससे बढ़ेगा तो एक्सरसाइज, यस कॉल ऑप्शन। तो यहां तो एक्सरसाइज नहीं होगा, no, zero, no, zero, yes दस, यस तीस, यस चालीस। प्रोबेबिलिटी आपको दिख रहा है point zero five, point two zero, point five zero, point one zero, point one five, zero zero five three six, तो छः तीन नौ और पाँच चौदह, तो यहाँ जाएगा एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन फोर्टीन। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है तो करना जरूरी है साहब, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया question number seven, expected price of share, expected value of call option, expected value of put option. तो क्या सर ये क्वेश्चन आप होमवर्क देना चाहोगे? कितनी अच्छे बच्चे हो आप लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके लिए रहा होमवर्क, ठीक है। होमवर्क मैं इसी में से दूँगा, होमवर्क के लिए कोई अलग क्वेश्चन नहीं, याद रखना। होमवर्क कॉपी अलग बनाओगे, इस क्वेश्चन को अलग उस कॉपी में करोगे, एक बार करके छोड़ दोगे। क्लास वर्क कॉपी ही रिवीजन के काम आएगी, होमवर्क कॉपी में एक बार क्वेश्चन करने के बाद हम भूल जाएँगे, उससे हमें कोई लेना देना नहीं। तो हमारा खत्म हुआ पार्ट नंबर वन बेसिक्स, और पार्ट नंबर टू सबसे, मैंने कहा ना टोटल ऑप्शन तीन ही पार्ट्स में करने हैं। एक तो बेसिक्स जो खत्म हो चुका है, दूसरा जो करना है वो करना है हमें पार्ट नंबर टू, वो है ऑप्शन प्राइसिंग या valuation of option, this is most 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 important. और तीसरा ऑप्शन स्ट्रेटजी, उससे भी क्वेश्चन नहीं आते, मतलब ऑप्शन प्राइसिंग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब वो पार्ट नंबर टू, मेरे, मैं फिर से बोलूं, कहा जाता है कि सबसे मुश्किल सब्जेक्ट ऐसे में, वैसे तो एस एफ एम सब, सबसे आसान है, उसमें सबसे मुश्किल होता है डेरिवेटिव, कहा जाता है ऐसा, हालाँकि मैं अभी तक ऐसा लगा नहीं होगा। और उसमें भी कहा जाता है कि उसमें भी सबसे मुश्किल, फ्यूचर तो भी समझ में आता, ऑप्शन सर समझ में नहीं आता, और हम ऑप्शन ही सबसे पहले पढ़ रहे हैं, मतलब एस एफ एम का सबसे मुश्किल टॉपिक कर रहे हैं लोगों के अनुसार, जो मुश्किल लगता है उन्हें। और उसमें भी ऑप्शन जो सबसे पहले, उसमें वन पार्ट तो हो चुका है, अब दो ही पार्ट और बचे हैं। प्लीज थोड़ा सा और फोकस करना अच्छे से, बस ऑप्शन झेल लो भाई, फिर तो टेंशन खत्म हो जाएगी आपकी, ठीक है जी। डेरिवेटिव है बोलते हैं, तो हम अब स्टार्ट कर रहे हैं, एक बार पानी पी लूं उसके बाद से स्टार्ट करते हैं।
चलो जी। अच्छा एक बात सुनो, अब थोड़ा सा टाइम लगेगा। टाइम लगेगा मतलब ऐसा है कि अभी जो ब्रेक के बाद है, हो सकती है क्लास आपकी डेढ़ घंटे से ज़्यादा निकले, निकल जाने देना, मुझे रोकना मत बीच में। तो रोकेंगे कैसे, ये तो रिकॉर्डेड क्लास है। ठीक है जी, ठीक है, टाइम लगेगा, सुनना है, समझना है, आराम से, तैयार है। चलो जी, अब जो मैं बातें बोल रहा हूँ आंख खोलकर सुनो, थ्योरी खत्म हो चुका है, प्रैक्टिकल स्टार्ट हो रहा है, तो अब जो भी मैं बोल रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से मन लगा के। ठीक है सर, हम क्या कर रहे हैं, अब हम निकाल रहे हैं वैल्यू ऑफ ऑप्शन, या मैं बोल सकता हूँ थ्योरेटिकल प्राइस। सर ये क्या चीज है, समझा रहा हूँ। Reliance call option exercise price 500 से ऊपर। मुझे ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस 500 रुपए से ऊपर जाने वाला है, इसलिए मैं कॉल ऑप्शन खरीदने को तैयार हूं। प्रीमियम कितना मांगा जा रहा है? सर प्रीमियम मांगा जा रहा है 25 रुपए। मैं जो कॉल ऑप्शन खरीद रहा हूं, मैं जो कॉल ऑप्शन खरीद रहा हूं, सर पीरियड कितना? एक साल बाद। मैं ऑप्शन जो एक्सरसाइज करूंगा वो एक साल बाद एक्सरसाइज करूंगा, एक साल बाद। तो वही मुझे कॉल ऑप्शन ऐसे स्टॉक एक्सचेंज से खरीदना है तो इसके बदले में कुछ पैसे एडवांस में देना पड़ता है, जिसको क्या बोला जाता है? प्रीमियम। प्रीमियम को ही बोला जाता है प्राइस ऑफ ऑप्शन। मुझे क्या सीखना है? मुझे ये सीखना है कि ये 25 रुपए मुझे देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए, इस 25 रुपए में ये कॉल ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, मेरा खरीदने से मुझे फायदा भी होगा कि नहीं होगा। ठीक है, यहां तक ठीक है। सर आपका क्या एक्सपेक्टेशन है? मेरा ये एक्सपेक्टेशन है, एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन कि एक साल बाद शेयर का प्राइस फाइव फोर्टी फाइव हो जाएगा। मुझे ये लग रहा है कि पाँच सौ पैंतालीस रुपए प्राइस हो जाएगा, फाइव फोर्टी फाइव। तो सर आपको जो प्रॉफिट है, आपका जो पे ऑफ है, आपका एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, ऐसा बोल दूं, अभी बोल एक ही प्राइस है, ठीक है, तो क्या expected value? Yes sir, sir आपका जो expected value of option, expected value of option वो 45 हुआ, बिल्कुल। अब बताओ खरीदे कि नहीं खरीदे? आज कितना, आज देना पड़ रहा है 25 और फ्यूचर में मुझे फायदा कितने का हो जाएगा, 45 का। बोलो खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए? सर यहां से तो ऐसा लग रहा है कि खरीद लेना चाहिए। यस, क्योंकि फायदा है भाई, 25 रुपया लगाओगे 45 कमाओगे, हालांकि रिस्क है, रिस्क है, पर रिस्क है तो ठीक है, पैसे भी तो ज्यादा मिलने वाले, ठीक है। अगर ये मुझे लगता कि 35 हो जाता तो यहां एक्सपेक्टेड वैल्यू कितना होता, 35। अब बोलो खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना, सोच समझ के बोलना। आज इसके लिए पैसा कितना देना है सर? इसके लिए देना 25। अगर मैं ये खरीद लेता हूं तो फ्यूचर में कितना आने वाला है, 35। बोलो खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए? सर उससे अच्छा तो हम अब बैंक में जमा कर देना। बस मैं यही तो कहना चाहता हूं सर, क्या आप डिसाइड कर सकते हो एक में पैसा कब जा रहा है, आज पैसा कब आने वाला फ्यूचर में? अगर मैं कहूं कि एक्सपेक्टेड वैल्यू ठीक है, पर मुझे तो प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा ना साहब। भाई आप कैसे प्रेजेंट वैल्यू को इग्नोर कर सकते हो? आपको इसका आज की वैल्यू निकालना पड़ेगा, तभी तो कंपैरिजन हो पाएगा। कभी भी चाहे फॉरेक्स पढ़े हो चाहे डेरिवेटिव जो भी पढ़ोगे, कभी भी कैश फ्लो जो है एक ही पॉइंट ऑफ एक ही एक ही समय की होनी चाहिए, दोनों कैश फ्लो। यहां पैसा कैश आउटफ्लो है आज और कैश इनफ्लो है फ्यूचर में, कैसे कंपैरिजन है? इसको भी मुझे डिस्काउंटिंग करके इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा। मान लो सर डिस्काउंटिंग रेट 10% है, तो डिवाइड किससे करना पड़ेगा, 1.10, 35 डिवाइडेड बाय 1.10 प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए, एक साल 35, 35 डिवाइडेड बाय 1.10, तो आंसर आ गया 31.82। अभी बताओ कि खरीदना चाहिए कि नहीं? अब खरीद लेना चाहिए। ये जो है ना, इसका नाम है अब एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन नहीं होगा, इसका नाम होगा वैल्यू ऑफ ऑप्शन या प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑप्शन, या इसी को क्या नाम दे बोल सकते, इसी को बोलते थियोरेटिकल प्राइस।
ऑफ ऑप्शन, ये है, ये एक्चुअल प्राइस है, ये है एक्चुअल। बोलो खरीदे कि नहीं खरीदे? सर खरीद लो। क्यों खरीद ले? सर सस्ता में मिल रहा है, यहाँ हम जितना लगा रहे हैं उससे ज्यादा कमाने वाले ना, तो ये जो है ये सस्ता मिल रहा है, प्रीमियम जो प्राइस है ना ऑप्शन का वो सस्ता है। सस्ता है उसको इंग्लिश में कुछ बोलते हैं, उसको बोलते हैं अंडर प्राइस्ड। अच्छा सर चीप भी तो बोल सकते, वो वाला सस्ता नहीं, हमारा फाइनेंस की लैंग्वेज में इसको बोलता है जो ये है ये अंडर प्राइस्ड है, अंडर प्राइस है, सस्ता है, ऑप्शन अंडर प्राइस है, खरीद लेना चाहिए। पर सर अगर प्रेजेंट वैल्यू ऐसा आता 23 आता तो फिर बोलते यार ऑप्शन तो महँगा है, महँगा को इंग्लिश में क्या बोलेंगे सर? ओवर प्राइस्ड। यस, अगर ऑप्शन अंडर प्राइस है तो खरीदो, अगर ऑप्शन ओवर प्राइस है तो मत खरीदो भाई, सीधी सी बात। सर हमें निकालना क्या है बेटे? हमें निकालना है, हमें ये नहीं निकालना है, ये, ये तो दिया रहता है, ये दिया रहता है, ठीक है, ये तो देगा, इसको हम निकाल भी नहीं सकते, तो डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से डिसाइड होता है। हमें ये निकालना ये वैल्यू, और हमें निकालना theoretical value, theoretical actual price नहीं, एक्चुअल प्राइस आप कैसे निकालोगे, हमें निकालना थियोरेटिकल प्राइस और उसके हिसाब से डिसाइड करना है कि हमें ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। ठीक है जी, टारगेट है कि ये निकालना, वैल्यू निकालना, यहां तक ठीक है, ठीक है सर बात। और ये निकालकर फिर हम डिसाइड करेंगे कि ऑप्शन अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस। सर इसको कैसे निकालते, निकल तो गया, नहीं भाई नहीं, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पे, इसको निकालने के बड़े सारे तरीके हैं, बहुत सारे मॉडल है हमारे सिलेबस में, तीन मॉडल है जो हमको करना है। एक आध मॉडल मैं एक्स्ट्रा करवा भी दूंगा, पर मैं अभी यहां लिखवा नहीं रहा हूं वो मॉडल। एक है बाइनोमियल मॉडल, बाप रे बाप, एक है पुट कॉल पैरिटी थ्योरम, और एक है ब्लैक शोल्स मॉडल। सर क्या बोल रहे हो बेटे? इट मीन्स वैल्यू निकालने के भी तीन मॉडल है, सबने अपने अपने तरीके से बताया है। बाइनोमियल, पुट कॉल पैरिटी, सब लिखा हुआ मैं पढ़ाऊंगा आपको, लिखो दिखाऊंगा। पुट कॉल पैरिटी और ब्लैक शोल्स। जैसे गुडविल होता ना, गुडविल निकालने के एवरेज प्रॉफिट मेथड और, और क्या नाम था यार, मैं तो भूल गया, सुपर प्रॉफिट मेथड, क्या हाँ, सब में गुडविल अलग अलग आता, ऐसी वैल्यू निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। उसमें से तीन मॉडल मैं आपको पढ़ाऊंगा। पहले एक बार समझ तो ले हमने क्या पढ़े अभी तक, जो भी पढ़ा उसको लिख, लिख रिटर्न में होना चाहिए ना। तो स्टार्ट हम क्या कर रहे हैं सर, स्टार्ट कर रहे हैं हम पार्ट नंबर टू, इसको बोलते हैं वैल्यू ऑफ ऑप्शन या इसको बोलते हैं ऑप्शन प्राइसिंग।
In this topic we calculate value of option, value निकालेंगे, वैल्यू, और इसको कंपेयर किससे करेंगे, मार्केट प्राइस ऑफ ऑप्शन, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, प्रीमियम, और डिसाइड करेंगे कि ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, ठीक है। और कैसे डिसाइड करेंगे, अगर प्रीमियम अमाउंट ज्यादा, जो जो वैल्यू उससे ज्यादा, तो ऐसे भैया तो महँगा ओवर प्राइज्ड है, और ओवर प्राइस है तो ना खरीदो तो ज्यादा अच्छा। और प्रीमियम अमाउंट अगर कम है जबकि वैल्यू ज्यादा है, मतलब ज्यादा पैसा मिलने वाला, तो खरीद लो, अंडर प्राइस है, ठीक है जी। ऑप्शन की वैल्यू निकालने की टोटल हमें कितनी मेथड पढ़ना है, थ्री मेथड्स। मैंने कहा कि एक आध मेथड मुझे एक ऐसा और लग रहा है एक मॉडल और पढ़ना चाहिए था, पता नहीं सिलेबस में डाला क्यों नहीं। तो सर मार्जिन ऑफ सेफ्टी के लिए एक आध में करवा दूँगा, ठीक है, अभी नहीं, अभी मेन सिलेबस की बात करो। तीन मॉडल पढ़ना है, बाइनोमियल, पुट कॉल पैरिटी और ब्लैक शोल्स। बाइनोमियल मॉडल में भी तीन अप्रोच है वैल्यू निकालने की। सर बाइनोमियल का मतलब क्या होता है वो मैं भी समझा रहा हूँ ना, धीरे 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 धीरे, बहुत ज्यादा जल्दी मत करना, मेरी भी आपसे हाथ जोड़ के विनती है, जल्दी करोगे तो फंसोगे। बाइनोमियल मॉडल के अंदर तीन है, एक है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच, दूसरा है डेल्टा हेजिंग और तीसरा है रेप्लिकेटिंग। मतलब बाइनोमियल मॉडल में ही आप तीन अप्रोच से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, वो अप्रोच आपके सामने। खास बात है कि तीनों में आंसर एक जैसा ही आता है। सर इंपॉर्टेंट कौन सा है? इंपॉर्टेंट है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच, ठीक है, ठीक है। डेल्टा हेजिंग और रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच का एकाध एकाध क्वेश्चन होगा, लेकिन एग्जाम में जो आता वो आपको आता है। पुट कॉल पैरिटी थ्योरम का थ्योरी है आपके स्टडी मटेरियल में, क्वेश्चन एक भी नहीं है, पर इसका मैंने क्वेश्चन डाल रखा है, आ गया तो। ब्लैक शोल्स मॉडल का क्वेश्चन तो है पर एग्जाम में नहीं आता। मतलब सर अल्टीमेट इंपॉर्टेंट कौन सा है? बाइनोमियल मॉडल अल्टीमेट इंपॉर्टेंट है। पुट कॉल पैरिटी मैं फिर से बोल रहा हूं, बाइनोमियल मॉडल का ही क्वेश्चन आते हैं और आते भी है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी से। इन दोनों अप्रोच से कम क्वेश्चन पूछता है, कम क्या पूछा ही नहीं, एक आध क्वेश्चन डाला। पुट कॉल पैरिटी भी एक मॉडल है, उससे आज तक कोई क्वेश्चन नहीं आया, पर सिलेबस में नहीं है, मैं ऐसा बोल नहीं सकता, सिलेबस में ब्लैक शोल्स मॉडल के सिलेबस में थ्योरी भी है और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी है, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आते। सर करना है क्या नहीं करना? करना तो तीनों ही है, ठीक है जी। आ गया तो ये फाइनल में रिस्क एबीसी एनालिसिस में नहीं करवा सकता भाई, सब एबीसी, सब ए कैटेगरी है, आ गया तो आप सब दिक्कत में पड़ोगे। भगवान का नाम लेते हैं और स्टार्ट करते हैं बाइनोमियल, और बाइनोमियल में किसकी बात करेंगे? रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, ठीक है।
बहुत ज़्यादा हिम्मत चाहिए, सुनना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ समझना पड़ेगा, तब होगा। और सर आज की क्लास कब ओवर होगी? जैसे ही बाइनोमियल खत्म होगा हम क्लास ओवर कर देंगे, ठीक है जी। एक आध क्वेश्चन रोक कर रखूँगा आज की क्लास में, बाइनोमियल मॉडल का एक क्वेश्चन रोक कर रखूँगा, होमवर्क दूँगा, लेकिन अगली बार जब क्लास स्टार्ट करूँगा पहले उस क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा, ठीक है, ठीक है। चलो जी, अब मैं जो बोलने जा रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से सुनना, बिल्कुल ध्यान से सुनना, मेरी हाँ में हाँ लगाना, बस बोलते जाना, ठीक है सर, हाँ सर, हाँ सर, ना कोई नहीं बोलेगा, क्योंकि कुछ एजम्पशन को लेके मैं काम करूँगा। कॉल ऑप्शन वो तो हमको पता था सर। और आज मार्केट प्राइस कितना है? Five, five hundred, this is current market price, आज है पाँच सौ रुपये प्राइस, और एक्सरसाइज प्राइस ले लेते हैं पाँच सौ दस रुपये, ठीक है। पीरियड वन ईयर, लिखना नहीं है साहब, लिखने की कोशिश भी मत करना, वैसे भी आप नहीं लिखते हो, पर अब और मत लिखना, बस सुनना ना यार, मेरी बात सुनने का है बस, और कुछ नहीं। पीरियड है वन ईयर और रिस्क फ्री रेट है टेन परसेंट, ठीक है। अब मैं आपसे बोल रहा हूं आज है पाँच सौ रुपये शेयर का प्राइस है, आज है फाइव हंड्रेड, और एक साल बाद शेयर का प्राइस क्या होगा एक साल बाद, क्या कोई बता सकता है? यस सर, कैसे बता पाएंगे? अनुमान तो लगा सकते हो। हाँ सर, अनुमान तो कुछ भी लगा सकते हैं, <clears throat> कुछ भी हो सकता है सर शेयर का प्राइस। क्या छह सौ रुपए हो सकता है, बीस परसेंट ज्यादा? यस सर, छह सौ भी हो सकता है, बीस परसेंट। आज फाइव हंड्रेड है, एक साल बाद मेरा मानना है कि छह सौ भी हो सकता है, बीस परसेंट ज्यादा, या फिर बीस परसेंट कम भी हो सकता है, चार सौ भी हो सकता है, छह सौ भी हो सकता है, चार सौ भी हो सकता है सर, साढ़े छह सौ भी हो सकता है, छह सौ पचहत्तर भी हो सकता है, सात सौ भी हो सकता है, एक हजार भी हो सकता है, दो सौ भी हो सकता है। आप ऐसा क्यों पूछ रहे हो? इसलिए बोल रहा हूं कि नाम में क्या रखा, नाम है बाइनोमियल। बाइनोमियल का पहला एजम्पशन, हाँ सर बोलो, उनका यह कहना है कि मैच्योरिटी पर ओनली टू पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। सर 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 क्या बोल रहे हो? एजम्पशन कि दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं मैच्योरिटी पर, कोई भी दो प्राइस आप डिसाइड कर लो, एक ज्यादा एक कम।
सर ये बिल्कुल इलॉजिकल एजम्पशन नहीं है ना, इसलिए तो बीएसएम आया। बीएसएम कहता है कि मैच्योरिटी पे कुछ भी प्राइस हो सकता है। बीएसएम मतलब ब्लैक सोल्स पॉइंट, जो थर्ड मॉडल पढ़ने वाला है ना ब्लैक सोल्स, उनका ये कहना है कि मैच्योरिटी पे प्राइस साढ़े छह सौ हो सकता है, कितनी सारी प्राइस हो सकती है, बड़ी सारी। लेकिन बाइनोमियल कहता है कि हम बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैच्योरिटी पे मान लो कि दो ही पॉसिबल प्राइस है। सर नहीं मानेंगे तो फेल हो जाओगे, भाई साहब सीए कर रहे हो आपको मानना पड़ेगा, ठीक है, दो ही पॉसिबल प्राइस हो गए सर, ठीक है। छह सौ हो सकता है, सात सौ हो, चार सौ हो सकता, मान लिया। बीस परसेंट, बीस परसेंट ज्यादा कैसे निकाला होगा मैंने सर, five hundred into one point two zero लिया, बीस परसेंट का मतलब five hundred into point eight कर लिया। खैर इसका कोई मतलब नहीं कि बीस परसेंट ज्यादा कैसे, छह सौ भी हो सकता है, आप कोई और भी प्राइस लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ठीक है, यहाँ तक ठीक है समय। अब मुझे बताओ अगर छह सौ हुआ, छह सौ हुआ, पांच सौ दस, याद रखना एक्सरसाइज प्राइस छह सौ हुआ तो बोलो ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे कि नहीं करोगे? करेंगे ना सर। कितने का पे ऑफ है सर? नब्बे रुपए का पे ऑफ। और सर, सर अगर चार सौ हुआ तो ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे कि नहीं करोगे? सर करेंगे। और यहां पे ऑफ कितने का है सर? यहां पे ऑफ है जीरो, ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे, ऑप्शन तो लैप्स हो जाएगा, जीरो, यहां तक ठीक है। अब मैं कुछ और बता रहा हूं, मैंने प्रोबेबिलिटी बता दूं, इसका नब्बे प्रॉफिट हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी, और जीरो हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी। अगर मैं प्रोबेबिलिटी बता दूं तो क्या आप एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन बता सकते हो? हाँ सर, वही तो पढ़ के आ रहा है, वही तो पढ़ाया है ना अभी जस्ट कि यार जो एक्सपेक्टेड ग्रॉस पे ऑफ है उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहां भी तो वही करने वाला हूं मैं, एक्सपेक्टेड पे ऑफ को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दूंगा। हालांकि प्रोबेबिलिटी दो ही हो सकती क्योंकि दो ही पॉसिबल प्राइस है। और मैं प्रोबेबिलिटी निकालने का एक तरीका है, वो तरीके के विषय में भी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं मैं प्रोबेबिलिटी निकाल लिया हूं। सर प्रोबेबिलिटी तो दिया रहेगा ना क्वेश्चन में, नहीं ना भाई, यहां तो कुछ और ही प्रोबेबिलिटी निकालनी पड़ेगी, उसका नाम होता है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। पर अभी उसकी चिंता मत करो, मैं प्रोबेबिलिटी आपको दे देता हूं। यहां प्रोबेबिलिटी है मान लो पॉइंट सेवन और यहां प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री, तो क्या आप एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकाल सकते हो? हाँ सर, अभी निकाल दे रहे हैं। एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन।
ninety into point seven. अब इसके लिए मैं टेबल नहीं बना रहा हूं यार, इसके लिए table plus zero into point three, ये आ गया sir ninety into point seven, sir sixty three. अगर मैं इस ऑप्शन को खरीदूं तो इससे मुझे फ्यूचर में जो प्राइस होने वाले हैं दो, उसके हिसाब से 63 का फायदा हो सकता है। कब हो सकता है? आज हो सकता है कि एक साल बाद, एक साल बाद। पर प्रीमियम मुझे कब देना है? आज। तो क्या इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा? यस। डिवाइड किससे करेंगे? 1.10, 63 डिवाइडेड बाय 1.10। तो ये आ गया सर, ये आ गया 57.27। अब इसको मैं एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन नहीं दूंगा, इसको नाम दूंगा value of option, value of option. और अगर अब चेक करूंगा प्रीमियम कितना है, अगर प्रीमियम है पच्चीस रुपए तो ये अंडर प्राइस है, ऑप्शन खरीद लेना चाहिए। यहां तक ठीक है सर। कुछ सवाल है आप बोलो। सर आप इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हो, आप इसको डिस्काउंटिंग कर रहे हो। जी सर, डिस्काउंटिंग रिस्क फ्री से क्यों कर रहे हो, जबकि यहां रिस्क है तो डिस्काउंटिंग रिस्क फ्री से करने का क्या लॉजिक है, समझाऊंगा। नाम है रिस्क न्यूट्रल, ये भी समझाऊंगा अभी धीरे धीरे। अभी तक कोई दिक्कत है क्या? अभी तक कोई दिक्कत नहीं, बस बेटे खत्म हो गया बाइनोमियल, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, बस यही था। आपको क्या देगा? आपको ये प्राइस दे देगा, ये प्राइस दे देगा, तो पे ऑफ तो हम वैसे भी निकाल लेंगे। मान लो प्रोबेबिलिटी भी दिया है तो हम एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन तो निकालते आ रहा है, बस उसको डिवाइड कर देंगे, डिस्काउंटिंग कर देंगे उसका, तो वैल्यू ऑप्शन है। सर शुद्ध हिंदी में बात ये समझ में आ गई कि कुछ है ही नहीं है वैल्यू ऑफ ऑप्शन। जो पिछला पढ़ा था, क्या पढ़ा था हमने? एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, यही तो पढ़ा था, उसी का हम प्रेजेंट वैल्यू कर रहे हैं और तो कुछ किया ही नहीं आपने, बस यही तो है और कुछ नहीं है इसमें। समस्या बस दो तीन जाएगी, ये प्रोबेबिलिटी कैसे निकाला जाता है वो मैं अभी करवाऊंगा धीरे से, पर पहले कुछ नामकरण कर देते हैं। इसमें कुछ स्पेसिफिक नाम यूज करेंगे, जैसे 500 किसका प्राइस है, स्टॉक का प्राइस है, तो इसको हम एस बोला करेंगे, एस। और प्राइस जो ज्यादा है उसको कुछ नाम तो देगा, देना पड़ेगा, उसको यूएस, यूएस का मतलब अप, बढ़ रहा ना। और सर जो प्राइस कम है उसको गिर रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, डीएस, डीएस यूएस, अच्छा बड़ा। और सर ये जो पे ऑफ है इसका भी नाम है क्या? यस, इसको बोलेंगे C U, C U call option का पे ऑफ अगर प्राइस बढ़ता है तो। अब बोलो इसको क्या नाम दूं, सीडी। सर डाउन होता है तो कॉल ऑप्शन का पे ऑफ। इसको क्या नाम दूंगा सर, इसको नाम दो पी, प्रोबेबिलिटी।
अब अगर ये पॉइंट सेवन है तो ये कितना आ जाएगा, पॉइंट थ्री। मुझे सब प्रोबेबिलिटी का टोटल तो वन होता है, तो इसको क्या नाम दे दूं, वन माइनस पी। बड़ा आसान। अब सुनो, एक फॉर्मूला है, ये वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालने का फॉर्मूला है। काश सर मैं क्या करवा रहा हूँ, क्या रहा सर आप करवा क्या रहा बेटे, क्योंकि आगे जब आप जाओगे ना अगले पेज में तो भगवान कसम जबरदस्त फॉर्मूले हैं, फॉर्मूले बहुत जबरदस्त है। मैं अभी भूमिका तैयार कर रहा हूं कि देखो जी फॉर्मूले के लिए चिंता मत करना बस। सर आपने ये क्या किया, नाइनटी इंटू पॉइंट सेवन, अगर मैं कहूं वैल्यू ऑफ ऑप्शन का formula, value of option call option को मैं सी जीरो बोल सकता हूं। सी जीरो मतलब कॉल ऑप्शन का, जीरो का मतलब आज का वैल्यू। सोचते फॉर्मूला बनाने की कोशिश करते, चिंता मत करो अभी समझ में आएगा। नाइनटी क्या है, सी यू, उसको मल्टीप्लाई किस किस पी से, तो सर आप ऐसा लिखने वाले C U P, yes C U P, zero zero क्या है, सी डी, और उसको मल्टीप्लाई किससे किया, one minus P, C D multiply है वन माइनस पी, हालांकि ये जीरो ही आएगा, one minus P zero into जो भी, तो ये आगे निकल के आएगा सिक्सटी थ्री। डिवाइड किससे किया सर, डिवाइड किया वन प्लस are, हमको तो पता नहीं ना बेटे, नहीं, यहां वन प्लस आर यूज नहीं करता, वो यूज करता है कैपिटल आर। मतलब कॉल ऑप्शन का आज का वैल्यू निकालने का फॉर्मूला कुछ नहीं है, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन का प्रेजेंट वैल्यू, बस उसका उसने इस तरह से फॉर्मूला बनाया कि आप लोग डर जाए। C U P plus C D one minus P divided by R. Sir पहला क्वेश्चन, हाँ पूछो सर, क्या फॉर्मूला लिखना जरूरी है? आंसर है हाँ। लिखो ना, लिखो यार, नंबर चाहिए मुझे, बिना फॉर्मूले के भी आंसर आ रहा पर नंबर चाहिए मुझे, फॉर्मूला लिखना। सर दूसरा क्वेश्चन, ये प्रोबेबिलिटी दिया रहेगा क्या? प्रोबेबिलिटी नहीं दिया रहेगा, ये आपको निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये वो वाली प्रोबेबिलिटी नहीं है जो हम सोच रहे हैं। इसका नाम है risk neutral probability, risk neutral probability. Sir तीसरा क्वेश्चन, ये जो आप डायग्राम बनाए हो, क्या ये हम एग्जाम में बना सकते हैं? बिल्कुल। इस डायग्राम का नाम है बाइनोमियल ट्री, बाइनोमियल ट्री, ठीक है, इसको बोलते हैं बाइनोमियल ट्री। कभी-कभी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि बाइनोमियल ट्री बनाओ, तो बनाना तो वैसे भी पड़ता है, पर फिर भी अगर ना भी पूछे तो बना लोगे तो अच्छा प्रेजेंटेशन माना जाएगा।
सर तीसरा क्वेश्चन, हाँ पूछो तीसरा क्वेश्चन। सर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, जैसे एग्जाम में तो ऐसे दिया रहेगा, तो हम सी एम पी को एस करके लिख सकते हैं क्या, और ई करके लिख सकते हैं क्या, और ये जैसे रिस्क फ्री को आर करके लिख सकते हैं कि अलग से गिवन करके ऐसे लिख सकते हो ना। स्टैंडर्ड नोटेशन आप दे सकते हो, गिवन करके लिख सकते हो। तो पहला हम ऐसे ही करेंगे, गिवन करके लिख देंगे, फिर रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकाल लेंगे जो कि मुझे आपको सिखाना है, और उसके बाद एक बार बाइनोमियल ट्री बना देंगे, और उसके बाद हम ये वाला फॉर्मूले से वैल्यू ऑप्शन निकालेंगे। कोई बहुत बड़ी बात नहीं, चार स्टेप्स में, आठ नंबर का क्वेश्चन है भैया, तो चार स्टेप्स में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हालाँकि एक लाइन में ये बताओ, ये 57.27 निकालने में कोई तकलीफ है कि आपको? कोई तकलीफ नहीं, आप तो कैलकुलेटर में निकालोगे, पर थोड़ा प्रेजेंटेशन में मजा आना चाहिए ना। चार चीजें, पहले गिवन करके लिख देंगे, given S E R U S D S, लिखने में क्या जा रहा है, ठीक है, पहला काम। दूसरा क्या करेंगे हम, ये वाली रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, उसका एक फॉर्मूला है, पर मैं आपको उसका एक्सप्लेनेशन, उस फॉर्मूला कैसे दिया ये सब कुछ समझा दूँगा। तीसरी बात, उसके बाद हम बाइनोमियल ट्री बना लेंगे, और उसके बाद ये वाला फॉर्मूला लगा के वैल्यू निकालेंगे। देखो पढ़ते क्या लिखा हुआ, अभी अभी सुनो, अभी समझाया ऐसा नहीं है, अभी समझाना बाकी है, अभी रिस्क फ्री रेट क्यों यूज कर रही है, ये सब समझाना पड़ेगा अच्छे से भाई। तो पढ़ते हैं क्वेश्चन को, क्वेश्चन को नहीं सॉरी कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। रिस्क न्यूट्रल, बाइनोमियल में risk neutral, as per bino-, binomial model, जैसे कि नेम है only two possible price of stock on maturity. एक है मैक्सिमम प्राइस, अपर प्राइस, इसको हम क्या बोलेंगे यूएस, और एक है मिनिमम प्राइस या लोअर प्राइस, इसको हम क्या बोलेंगे डीएस। ठीक है, यहाँ तक। Following steps are applied to calculate value of option. पहले गिवन करके लिख देंगे जो मैं आपको बता रहा था। दूसरा calculate risk neutral probability, P is equal to R minus D है, ये मुझे आपको समझाना है। तीसरा बाइनोमियल ट्री, वो एक गोला बनाया था राउंड, ठीक है। और चौथा वैल्यू, और ये मैं आपको समझाता हूँ, C U P plus C D one minus divided by value of put का भी ऐसी कुछ होगा, तो वैल्यू ऑफ कॉल का समझ में आता तो value of put. It means अगर अभी समझने के लिए क्या बाकी है, बस समझने के लिए ये बाकी रह गया, बाकी क्या सारी चीजें समझ में आ गई है, ठीक है। क्या है प्रोबेबिलिटी?
चलो दो चीजें हैं। मेरे मन में एक बात आई कि यार इसका फॉर्मूले को मैं याद करवा देता हूं जो सीए फाइनल में हमसे होने से रहा। दूसरा मन में आया कि याद यहाँ करवा देता हूँ और फॉर्मूले का डेरिवेशन में वो डेरिवेशन फॉर्मूला जो डेरिवेशन हुआ है ना उस, उस वाले लेक्चर में डाल देता हूँ। पर दिक्कत यह है कि इस फॉर्मूले का डेरिवेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हालांकि उस डेरिवेशन का यूज नहीं होने वाला है, पर लॉजिक समझना तो जरूरी है। हर चीज का लॉजिक है, इसका भी आपको लॉजिक, क्योंकि इसमें लॉजिक भी मैं नहीं समझा सकता बिना डेरिवेशन के। तो क्या डेरिवेशन यहां ही करवाओगे? यस। जिनको रट्टा मारने की आदत होगी, कुछ ऐसे भी बच्चे जो बोलते नहीं समझना लॉजिक, यार क्या करना है, हमें तो पास करवाओ खत्म, तो वो याद कर लेना और फिर एक बार डेरिवेशन हो जाए उसके बाद मैं लॉजिक समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या है ये फॉर्मूला। ठीक है, अच्छा आप समझते हैं बिल्कुल ध्यान से। ये सेम क्वेश्चन, चलो अब मेरी बात समझो। आज शेयर का प्राइस कितना है? 500। ठीक है, आज शेयर का प्राइस है 500। एक साल बाद या तो 20% से ज्यादा हो सकता है या तो 20% से कम हो सकता है। मतलब सर 500, 500 इंटू 1.20 हो सकता है सर, या तो 500 इंटू 0.8 हो सकता है। ठीक, और यहाँ जो है प्रोबेबिलिटी और यहाँ क्या जाएगा 1 माइनस प्रोबेबिलिटी। कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक? नहीं। और पता है आपको एक्सपेक्टेड प्राइस ऑफ शेयर कैसे निकलता है? एक्स-, सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ, expected value of expected price of share. Sir expected price of share simple सी बात है सर, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इससे और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इससे और इन सबको जोड़ देंगे। यस, एक्सपेक्टेड प्राइस मतलब वही होता है, एक्सपेक्टेड प्राइस आपको पता है, प्राइस को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो एक्सपेक्टेड प्राइस आ जाएगा। अब मेरा क्वेश्चन है कि मेरे पास दो चीजें, या तो मैं शेयर मार्केट में पैसा लगाऊं या तो मैं बैंक में पैसे जमा करूं। अगर मैं बैंक, समझ रहे हो बैंक, अगर शेयर मार्केट में अप डाउन होता है तो मैं बैंक वाले ने कहा कि साहब आपको 10% इंटरेस्ट मिलेगा, मान लो 10%, 10% को मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट, इसको मैं आर बोल सकता हूँ, आर इज इक्वल टू 10%।
बैंक वाले ने कहा कि आपको 10% इंटरेस्ट मिलेगा। अगर मार्केट में अप डाउन होता है तो भी क्या मुझे 10% ही इंटरेस्ट मिलेगा? यस। तो उसको मैं बोलता हूँ रिस्क फ्री, रिस्क फ्री 10% मुझे मिलना मिलना। तो मैं ये सोच रहा हूँ मेरे पास दो ऑप्शन है। अगर मैं बैंक में जमा करता हूँ तो एक साल बाद 500 इंटू वन पॉइंट वन जीरो कितना होता है? 550। तो मुझे बैंक से 550 रुपए वापस मिल जाएगा एक साल बाद। बैंक में 500 जमा कर दूँगा तो बैंक से 550 रुपए वापस मिलेगा। अगर मैं शेयर मार्केट में पैसा लगाता हूँ तो बताओ उन्हीं 500 रुपए का मैं शेयर खरीद लेता हूँ, शेयर मार्केट में पैसा लगाता हूँ तो शेयर के प्राइस एक साल बाद 550 से ज्यादा होना चाहिए कि कम होना चाहिए कि 550 होना चाहिए? सोच समझ के बताना। एक दो ऑप्शन, एक बैंक में पैसा जमा करूँ तो 550 मिल रहा है, दूसरा शेयर मार्केट में पैसा लगाऊँ तो जो शेयर मैं आज खरीद रहा हूँ उसकी वैल्यू एक साल बाद कम से कम कितनी होनी चाहिए? सर कम से कम 550, पर 550 से ज्यादा ही होना चाहिए सर, उधर रिस्क है। आप रिस्क अगर 550 उधर से भी मिल रहा है, 550 इधर से भी मिल रहा है, तो फिर सर बैंक में पैसा जमा करो ना, क्यों रिस्क ले रहे हो भाई? यस बोलो 550 की उससे ज्यादा, उससे ज्यादा सर, उससे ज्यादा। यस, तो वैसे तो दिल क्या बोल रहा है, उससे ज्यादा। कितना ज्यादा? क्या है आपकी required rate of return? Sir required rate of return नहीं मालूम, 10% से ज्यादा होना चाहिए हमको। समस्या यही तो है, हर एक पर्सन का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न अलग अलग हो सकता है। सर कहना क्या चाहते हो? बाइनोमियल का दूसरा एजम्पशन, पहला एजम्पशन क्या था? ओनली दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। दूसरा एजम्पशन, रिस्क है ही नहीं है दुनिया में, रिस्क न्यूट्रल है। सर रिस्क न्यूट्रल है मतलब, मतलब आप शेयर मार्केट में पैसे लगा रहे हो साहब, वहाँ भी रिस्क नहीं है, आप बैंक में जमा कर रहे हो वहाँ भी रिस्क नहीं है, दोनों में रिस्क है ही नहीं है, रिस्क न्यूट्रल वर्ड। अच्छा, ऐसी दुनिया जहाँ रिस्क है ही नहीं है, वाह सर क्या एजम्पशन है। इसलिए जो रेट यूज किया जाएगा वो रिस्क फ्री रेट यूज किया जाएगा, ठीक है। मतलब सर, मतलब ये है कि चाहे मैं बैंक में पैसा जमा करूँ, चाहे मैं शेयर मार्केट में पैसा लगाऊँ, इधर से भी 550 तो शेयर मार्केट में पैसा लगाऊँ तो भी 550 रुपए ही आना चाहिए, ठीक है। तो एक इक्वेशन बनाई गई, इक्वेशन ये है। सबसे पहले मैं बैंक की बात करता हूँ, इट मीन्स मेरी इक्वेशन क्या बनने जा रही है, मेरी इक्वेशन बनने जा रही है bank is equal to share market. इसको मैं इक्वल करने की कोशिश कर रहा हूँ। बैंक में कितना जमा करना, 500, into one point one zero. और शेयर मार्केट में पैसे लगाऊँ तो एक्सपेक्टेड प्राइस क्या आना चाहिए? ये भी एक साल बाद का कैश फ्लो है और आने वाला भी एक्सपेक्टेड प्राइस ऐसे आएगा। मुझे बस प्रोबेबिलिटी नहीं पता, प्रोबेबिलिटी निकालना है, इसलिए मैं ये सारा काम कर रहा हूँ। तो अब मैं एक इक्वेशन बना रहा हूँ, five hundred into one point two zero into P, P का मतलब प्रोबेबिलिटी, प्लस five hundred into point eight into one minus probability. एक इक्वेशन बनाया और उस इक्वेशन से मुझे बस ये P, P का मतलब होता है probability of upper price, P का मतलब यहाँ मैंने लिया probability of upper price, upper stock, upper price, और one minus P probability of lower price. ठीक है, इस इक्वेशन को मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। हालाँकि एक मैं नाम दे दूँ, अगर इसका नाम भी दे दूँ तो ये क्या है, ये स्टॉक का प्राइस, और ये क्या है एस आर, और ये क्या है एस, और ये क्या यू, तो इसको सर यू एस बोल सकते हैं, यू एस इंटू पी, और इसको क्या बोल सकते हैं सर, इसको बोलते हैं D S, D S into one minus P. मैं अगर ऐसे इक्वेशन बनाऊँ तो बात समझ। सर अब इसका डेरिवेशन से क्या निकालने की कोशिश करेंगे, डेरिवेशन से हम बस पी निकालने की कोशिश करेंगे, इसको डिराइव करने की कोशिश करेंगे, और डेरिवेशन आपके सामने है, मैं ले चलता हूँ डेरिवेशन, ये है डेरिवेशन। ठीक से देखना, पहले इस तरफ का एरिया कवर करो, यहाँ तक कोई दिक्कत है नहीं सर, ये भी बात समझ में आ गई कि हाँ सर ये तो वही वाली इक्वेशन, और ये भी बात समझ में आ गई, ठीक है। हाँ बोलो, हाँ पाँच सौ इंटू वन पॉइंट वन, ठीक है, पाँच सौ इंटू वन पॉइंट टू, अब ये पाँच सौ इंटू पॉइंट एट को वन से मल्टीप्लाई किया तो पाँच सौ इंटू पॉइंट एट, पाँच सौ इंटू पॉइंट एट को वन पी से मल्टीप्लाई, पाँच सौ इंटू पॉइंट एट है ये, ठीक है, इन्होंने गलत लिख दिया, पाँच सौ into point eight into P, ठीक है। अब सुनो क्या हो रहा है, ये जो दिख रहा है देखो, इसमें भी पी से मल्टीप्लाई है और इसमें भी पी से मल्टीप्लाई है, ये वाली इक्वेशन, ठीक है। तो ये जो पाँच सौ इंटू पॉइंट एट है इसको उठा के मैंने यहाँ से माइनस कर दिया, कोई दिक्कत सर? एक ये आएगा कि डेरिवेशन नहीं आएगा ना एग्जाम में, पर समझ तो लो भाई, कुछ सीखने को तो मिलेगा यहाँ आए हो तो। तो पाँच सौ इंटू वन पर ये ठीक है, पाँच सौ into one point two into P minus पाँच सौ into point eight into P, तो पी और पी कॉमन हो गया, यस सर, इसको मैंने ऐसे कर दिया, पाँच सौ इंटू वन पॉइंट टू किया माइनस पाँच सौ इंटू पॉइंट, अब पी को उधर रख दिया, अब पी को यहीं छोड़ दिया और ये दोनों चीज उठा के डिवाइड में डाल दिया, ये आ गया।
और इसमें 500 500 को कॉमन ले लिया 500, तो 500 500 कट हो गया, तो फाइनली इक्वेशन ये बना। पी 1.1 को क्या बोलते हैं हम? आर। सर इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं डी। सर डी मतलब डी निकलता कैसे ये बताओ। अब देखो डी कैसे निकला, सुनना ध्यान ध्यान से, डी कैसे निकलता है डी। और सर ये क्या है? ये है यू माइनस। सर आर तो हमको समझ में आता, ये यू और डी कैसे निकला, बस इतना बताओ, बड़ा आसान है बेटे। अब मैं आपसे बोल रहा हूं प्राइस 600 हो जाएगा और ये कितना है 500, 600 हो जाएगा, तो बोलो कितने टाइम से ज्यादा, 600 डिवाइडेड बाय 500, तो यहां कितना जाएगा 1.2। और 1.2 क्या है, वही तो है, बस मैं आपसे समझाने की यही कोशिश कर रहा हूं कि यहां देखो आपने क्या किया, यहां क्या है 1.2। अब मैं कहता हूं प्राइस कितना हो जाएगा, अगर प्राइस कम जाएगा डाउन तो सर 400, और यहां कितना है 500, तो कितना कम हो जाएगा, कितने टाइम्स, 0.8 टाइम्स। इसको क्या बोल रहे हैं डी। कुछ नहीं है ये सर, मतलब आपने ऐसा किया जो 500 है वो 20% से ज्यादा हो जाएगा, डिवाइडेड बाय 500, बस कुछ, कुछ थोड़ी नहीं यार, सीधे तो बात है। मैं कह रहा हूं कितने से बढ़ेगा और कितने से डाउन होगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मालूम है, यस, माइनस कितने से डाउन होगा, यहां कितने से बढ़ेगा, डेरिवेशन कैसे हुआ, डेरिवेशन मैं आपको समझा चुका, ठीक है जी। और बाकी आप इस ऐसे देखना, अलजेब्रा करना तो वैसे कर लीजिए, ठीक है सर। अब हम लोग काफी कुछ तैयार हो चुके हैं। रिस्क फ्री रेट क्यों लिया ये मैं आपको समझा चुका हूं, ठीक है। रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी क्यों नाम है ये भी समझा चुका हूं। सुनो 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 बच्चों, एग्जाम में अगर कुछ और प्रोबेबिलिटी दे देता है दो, वो नहीं लेना है। यहां तो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी आपको निकालना ही पड़ेगा। आपको जो दी गई प्रोबेबिलिटी वो आपके काम की नहीं। अगर बोलेगा बाइनोमियल मॉडल से या रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच से क्वेश्चन बनाओ, तो सुनो साहब आपको प्रोबेबिलिटी निकालना ही पड़ेगा। एग्जाम में या क्वेश्चन पेपर में जो प्रोबेबिलिटी दिया है उसको मत ले लेना, गलती मत करना। तो साहब पहला पॉइंट, दूसरे में दिक्कत थी R minus D U minus D, मैंने लॉजिक समझाया हूं, ठीक है, डेरिवेशन भी करवाया, बाइनोमियल ट्री और वैल्यू, ये इसका भी मैं आपको समझा चुका हूं। अब ऐसा कि कुछ प्रैक्टिस करेंगे ना तो शायद हम लोगों को बात समझ में आ जाएगी। तो प्रैक्टिस हो जाए क्या? यस। कितना टाइम हो गया देखिए, 10 मिनट में कितना क्या हो सकता है, 10-15 मिनट में आपका लूंगा, एक बार प्रैक्टिस हो जाए तो दिक्कत नहीं होगी। चलो जी एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर 7 आपके पास में।
चलो देखते हैं। करंट मार्केट प्राइस दिया 500 और एक्सरसाइज प्राइस दिया 510, पीरियड है 1 ईयर, रिस्क फ्री रेट है 10%, मैक्सिमम प्राइस दिया, मिनिमम प्राइस दिया, value of call option as per binomial model. चले स्टेप नंबर 1 से कर रहा है सर। गिवन मुझे जो जो चीज चाहिए पहले मैं वो लिख लेता हूँ। सबसे पहले करंट मार्केट प्राइस को बोलते हैं एस, कितना है रुपीज 500। उसके बाद एक्सरसाइज प्राइस को बोलते हैं ई, ये है रुपीज 510। ऑप्शन कौन सा, पीरियड है 1 ईयर, ठीक है। ऑप्शन कौन सा है यार, वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन बोला, मतलब प्राइस बढ़ने का साइन लगा देता हूँ मैं, ठीक है। इससे ना मुझे पता लग जाता है कि यार ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज है, ठीक है। पीरियड कितना है 1 ईयर, आर, आर कितना है 10%, 10% को हम क्या लिख सकते हैं 1.10, 1.10, 10% मतलब 1.10, ठीक है। उसके बाद मुझे चाहिए यूएस, तो बोलो शेयर का प्राइस कितना था 600 और अभी कितना है 500, कितने टाइम से ज्यादा, तो सर 600 डिवाइडेड बाय 500। और क्या चाहिए मुझे DS, 400 divided by 500, 600 divided by 500 तो 1.20 और 400 डिवाइडेड बाय 500 तो यह कितना आ गया 0.80, ठीक है। पहला काम। दूसरा काम क्या करें, हमें रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकालना पड़ेगा। यही हो सकता है कि यही हो जाएगा तो यही कर लेते। Step number 2, risk neutral probability. Formula लिखोगे तो ज्यादा अच्छा है। P is equal to R minus D, U minus D. R कितना है जी 1.10, डी कितना है? पॉइंट एट जीरो, आर कितना है? नहीं, यू कितना है? वन पॉइंट जीरो। पी का मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ अपर प्राइस, ठीक है। पहले नीचे वाला सॉल्व करूँगा मैं, है ना, one point two zero minus point eight M plus में डाल दिया, minus point eight divided by M R C equal to point seven five, ठीक है। दो स्टेप हो गया। तीसरे स्टेप में क्या बनाएँगे? बाइनोमियल ट्री। बताओ आज प्राइस कितना है? सर आज प्राइस है फाइव हंड्रेड, तो पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं, एक है सिक्स हंड्रेड और एक है हंड्रेड, ठीक है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी हमको मालूम है, यहाँ प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट सेवन फाइव, यहाँ कितनी जाएगी? पॉइंट टू फाइव। बस यहाँ मुझे निकालना पड़ेगा सी यू और यहाँ निकालना पड़ेगा सी डी। कौन सा ऑप्शन है? कॉल। फिफ्टी परसेंट बच्चे लोग इस क्वेश्चन को कितना भी एक्सपर्ट क्यों ना हो जाए गलती करके आते हैं, गलती करते हैं साहब। और सुनो गलती क्या करते हैं, गलती ये करते छह सौ माइनस पांच सौ, सौ रुपए। भाई ये आप कंपैरिजन इससे क्यों करोगे? और यही करते हैं भाई। दिल ना रोता है जब ना बच्चे आंसर शीट दिखाते कि सर एग्जाम में हमसे ये हो गया, कैसे हो गया यार। कंपैरिजन इससे करना ही नहीं है, कंपैरिजन है एक्सरसाइज प्राइस से। और एक्सरसाइज प्राइस कितना? फाइव वन जीरो, ठीक है सर। तो यहाँ कितना आ जाएगा? रुपीज नाइन्टी, और यहाँ क्या आ जाएगा? जीरो। That's it. अब last step, step number four, value of call option. Formula लिखेंगे। कॉल ऑप्शन को क्या बोलेंगे हम? C zero.
Is equal to formula क्या था सर? सी यू पी था plus C D one minus P divided by capital R. फटाफट करते हैं। C zero is equal ninety into point seven five plus zero into point two five divided by capital R मतलब one point one zero. Answer ninety into point seven five divided by one point one zero, तो ये आ गया रुपीज sixty one point three six. ठीक है, ठीक है सर। और करें क्या? और एक एग्जाम्पल और करेंगे। Question number, example number eight अच्छा एग्जाम्पल है, बहुत सोच समझ के करना पड़ेगा। बायनोमियल का चल रहा है तो यार थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा। तैयार हो क्या? यस। इसमें सिर्फ, इसमें और कुछ नहीं, बायनोमियल आ गया समझ में, बायनोमियल की समस्या नहीं है। अब समस्या है कंपाउंडिंग वाली, अब समस्या कुछ और ही है। ठीक है, देखते हैं। और प्लीज जिन्होंने लेक्चर नहीं दिखा, ले, देखा होगा ना कॉन्सेप्ट ऑफ कंपाउंडिंग का, तो भाई पहले जाकर वो देखो और उसके बाद ये क्वेश्चन करना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, फिर मुझे मत बोलना। और सर जिनको याद नहीं वो भी जाकर देखे पहले कॉन्सेप्ट ऑफ कंपाउंडिंग और फिर करे इस क्वेश्चन को। देखिए कि क्या लिखा है example, example number eight. Current market price दिया है, मतलब एस एक्सरसाइज प्राइस है, पीरियड सिक्स मंथ है, याद रखना इस बार period six month. Price on maturity, upper price, lower price, calculate value of call option if अगर रेट सेमी एनुअली है, अगर रेट कंपाउंडेड एनुअली है, अगर रेट कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली है, तीन चीजें हैं एक साथ। पहला गिवन तो लिख देते, उसमें तो कुछ है ही नहीं। स्टेप नंबर गिवन, तो एस दिया हुआ है क्या? यस सर, रुपीज थाउजेंड, ठीक है। एक्सरसाइज प्राइस दिया है क्या? Yes sir, rupees eleven hundred. Option कौन सा? कॉल बढ़ने का। इसके अलावा सर यूएस निकाल सकते हैं कि? Yes, thirteen hundred divided by thousand. और डीएस भी निकाल सकते हैं कि यस नाइन हंड्रेड है।
मतलब ये 1.30 हो गया और ये 0.90 हो गया। समस्या सिर्फ किसमें है? समस्या है आर, और आर इसमें अलग आएगा, इसमें अलग आएगा, इसमें अलग आएगा। जो खेल अब बाइनोमियल का नहीं रह गया, अब इसका खेल रह गया, तो वो तीनों एक साथ मैं करवाता हूं। आखिर इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको, ठीक है। तो तीन कॉलम बना के कर लेते, ठीक है। एक में लिखा हुआ है आठ परसेंट कंपाउंडेड सेमी एनुअली, एक में लिखा आठ परसेंट पर एनम कंपाउंडेड एनुअली, और एक में लिखा आठ परसेंट कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली। जगह कम है, आप अच्छे से लिख लेना भाई लोग, ठीक है। अब सुनोगे बच्चों ध्यान से, आठ परसेंट, आठ परसेंट, आठ परसेंट, और रेट निकालना है सिक्स मंथ का। सिक्स मंथ का फैक्टर निकालना, सीधी सी बात। जहां कंपाउंडेड सेमी एनुअली लिखा है, आठ into six is divided by twelve, तो कितना आ गया four percent, R is equal to one point zero four. बिल्कुल आसान, ठीक। लेकिन जहां शब्द आएगा कंपाउंडेड एनुअली, कंपाउंडेड एनुअली या इफेक्टिव, तो मैंने आपको बताया दो शब्द आएंगे, या तो आएगा कंपाउंडेड एनुअली या तो शब्द आएगा इफेक्टिव। अगर दोनों शब्द आए तो भाई आप इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व नहीं कर सकते, फिर आपको पावर वाला फ्लेवर देना पड़ेगा। कहां? दो जगह, या तो कंपाउंडेड एनुअली शब्द आए या तो इफेक्टिव शब्द आए। क्या सर क्या बोले सर, फिर से बोलो, नहीं बोल सकता, जाइए और बेसिक क्लासेस में देखिए जो आप छोड़ के आए हो। It means अब यहां आर कैसे निकलेगा, one point zero eight power six by twelve is equal, छह महीने का रेट निकालना है, वन पॉइंट जीरो एट का एक बार स्क्वायर रूट कर दो, तो यहां आ गया वन पॉइंट जीरो थ्री नाइन।
मतलब R is equal to one point zero three nine. क्यों ऐसा किया? क्योंकि कंपाउंडेड एनुअली शब्द लिखा हुआ है और कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली में तो ऐसा आएगा E zero point zero eight into six by twelve, that is E zero point zero four. Zero ये क्या है आर और ये क्या है टी। आर का मतलब रेट, टी का मतलब टाइम। ई जीरो पॉइंट जीरो फोर का वैल्यू कैसे निकालते थे? Point zero four divided by four zero nine six plus one और इंटू इक्वल टू बारह बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो सर ये आ गया one point zero four zero eight. बात समझ में आ रही है? कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग हो, हालाँकि ये वैल्यू भगवान की कृपा से दिया रहता है, एक आध दस परसेंट ऐसा हो कि ये वैल्यू ना दिया हो तो हमको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालना? Continuously compounding, concept of compounding पे मैं लिखवा चुका हूं आपको। बात समझ में आ रही है सर? अगर आठ परसेंट के अलावा और कुछ नहीं दिया, बस आठ परसेंट लिखा तो क्या करेंगे? ऐसे जो सबसे ज्यादा सिंपल है, आठ परसेंट साल भर का तो छह महीने का चार परसेंट। लेकिन जहाँ आएगा सर कंपाउंडेड एनुअली या इफेक्टिव शब्द, तो फिर ये सर जहाँ कंटिन्यूअसली आया तो वहाँ ई पावर यूज करोगे, कोई बात ही नहीं। ठीक है सर, बस हो गया फिर तो। स्टार्ट करते हैं। स्टेप नंबर कौन सा? Two, risk neutral probability. Probability, risk neutral probability. क्या फॉर्मूला पता है हमको? हाँ सर, फॉर्मूला क्या है बताओ जल्दी से। Sir P is equal to R minus D और you minus D, बिल्कुल सब में वही लगेगा। तो चलो आर का मतलब one point zero four, D कितना था point nine, one point three zero minus point nine आ गए one point three zero minus point nine, M plus में डाला one point zero four minus point nine divided by M R C equal to point three five. अब यहाँ फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ, सीधा one point zero three nine minus point nine divided by one point three zero minus point nine, one point three zero minus point nine M plus में डाला one point zero three nine minus point nine divided by M R C equal to यहाँ के point three four seven five.
ऐसे यहाँ का भी पी निकल सकता है one point zero four zero eight minus point nine, one point three zero minus point nine. तो one point three zero minus point nine M plus में डाला हो, one point zero four zero eight minus point nine divided by M R equal to, sir यहाँ गया पॉइंट थ्री फाइव टू। ठीक है, ठीक है सर। अब स्टेप नंबर कौन सा, थ्री, बाइनोमियल ट्री। तो बाइनोमियल ट्री तो हमें तो बनाना आता है, आता है। प्राइस आज कितना है सर? आज है एक हजार तेरह सौ नौ सौ, एक हजार तेरह सौ और नौ सौ। यहाँ भी बना लो, एक हजार तेरह सौ नौ सौ, एक हजार तेरह सौ और नौ सौ। ठीक है, ठीक है। अभी क्या करना है, अब हमको लिखा सी यू, सी यू और सी डी। याद रखना कंपैरिजन किससे करोगे, ग्यारह सौ से बढ़ना चाहिए, कॉल ऑप्शन है मतलब दो सौ। तो सर यहाँ दो सौ जीरो दो सौ जीरो दो सौ जीरो। प्रोबेबिलिटी देखो, प्रोबेबिलिटी सर यहाँ पॉइंट थ्री फाइव है तो वन से माइनस करना पड़ेगा, वन माइनस पॉइंट सिक्स फाइव यार, यहाँ point three four seven five, one minus point three four seven five, तो यहाँ जाएगा point six five two five और यहाँ है पॉइंट थ्री फाइव टू, तो one minus point three five two, तो सर ये आ गया पॉइंट सिक्स फोर एट। ठीक है, finally step number four, value of option.
बिना फॉर्मूला लिखे कर रहा हूँ, फॉर्मूला आपके पास है, आप लिख लीजिएगा, मैं बिना formula. T zero is equal to two hundred into point three five, ठीक है sir, zero into point six five. Divide यहाँ किससे होगा सर? डिवाइड वन पॉइंट जीरो फोर से। Two hundred into point three five divided by one point zero four, तो आंसर आ गया सर sixty seven point three one. यहाँ सी जीरो की बात करूँ, two hundred into point three four seven five plus zero into point six five two five. याद रखना डिवाइड किससे होगा, डिवाइडेड बाय, अब यहाँ डिवाइड वन पॉइंट जीरो फोर जो लिखा है उसी से वन पॉइंट जीरो थ्री नाइन, तो two hundred into point three four seven five divided by one point zero three nine, answer आ गया है यहाँ रुपीज sixty six point eight nine. यहाँ सी जीरो की बात करें, two hundred into point three five two plus zero वाला आप देख लेना, डिवाइडेड बाय यहाँ होगा one point zero four zero eight से डिवाइड, तो two hundred into point three five two divided by one point zero four zero eight, answer आ गया सिक्सटी सेवन पॉइंट सिक्स। ठीक है, इस क्वेश्चन, इस एग्जाम्पल को करवाने का उद्देश्य क्या था? बस कि भाई आप इन शब्दों को पे ध्यान देना। कंपाउंडेड क्या है, सेमी एनुअली है सर, आठ परसेंट ऐसा ही लिखा है और कुछ नहीं लिखा तो मैं पहले ही बोल रहा हूँ, ऐसे ही लिखा तो सबसे सिंपल है कि ऐसे लेना, आठ परसेंट साल भर का तो छह महीने का चार परसेंट। तो देखा जाए तो दो चीजों पे फोकस करना, अगर कंपाउंडेड एनुअली या इफेक्टिव शब्द लगा हुआ है तो पावर वाला फ्लेवर देना पड़ेगा, अगर कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली लिखा हुआ है तो ई का पावर लगाना पड़ेगा। अगर ये दोनों नहीं लिखा हुआ तो नॉर्मल कर लो भाई, जो आपका दिल करता है ना वो वाला। एक एग्जाम्पल और करना पड़ेगा, मजबूरी है, नहीं तो क्या है फ्लो टूट जाएगा। और उसके बाद आज तो क्वेश्चन नहीं बना पाएँगे हम बाइनोमियल के, अगली क्लास में हम पहले रिवीजन करके आना, बाइनोमियल के क्वेश्चन बनाएँगे और बहुत सारी बातें करेंगे, ठीक है।
इसको खत्म कर लेते, थोड़ा सा ज्यादा टाइम ले रहा हूं पर फ्लो टूट जाएगा अगर मैं नहीं करवाता हूं तो, ठीक है। करंट मार्केट प्राइस दिया, एक्सरसाइज प्राइस दिया हुआ है, पीरियड दिया हुआ है, risk free rate 12% per annum effective दिया। इफेक्टिव का मतलब कंपाउंडेड एनुअली, इफेक्टिव का मतलब पावर वाला फ्लेवर यूज करना पड़ेगा के लिए। मैक्सिमम प्राइस दिया, मिनिमम प्राइस दिया, वैल्यू ऑफ, सुनो पहली बार पूछ रहा है भाई, वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन निकालना है। तो स्टेप नंबर 1 गिवन, क्या एस दिया है? यस, कितना? 500। क्या एक्सरसाइज प्राइस दिया है? यस, 530। क्या यू एस निकाल सकते हैं? यस, 600 डिवाइडेड बाय 500, 1.20। क्या डी एस निकाल सकते हैं? यस, 400 डिवाइडेड बाय 500, 0.9। ऑप्शन कौन सा है? पुट, मतलब कम होगा तो एक्सरसाइज। बचा क्या आर। अब आर का देखना, आर इज इक्वल टू क्या पावर वाला फ्लेवर यूज होगा? यस, तो यहां जाएगा 1.12, इफेक्टिव दिया है और 3 मंथ लिखा तो ऊपर क्या जाएगा 3/12। तो ये तो निकालना आता है आपको, 1.12 एक दो, तो ये आ गया 1.0287। ठीक है, ठीक है सर, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब आ जाएगा risk neutral probability, step number 2, risk neutral probability. Formula पता है क्या आपको? हाँ सर, और प्रॉपर कर रहा हूं मैं क्वेश्चन को। P is equal to R minus D U minus D। बिल्कुल आर निकाला था हमने, आर कितना निकाला था? 1.0287, 1.0287 minus 0.80 divided by 1.20 minus 0.8।
One point two zero minus point eight M plus one point zero two eight seven minus point eight divided by M R C equal to तो zero point five seven two, five seven one seven कर लेता हूँ, एक चार डिजिट में कर देते, टेंशन खत्म। अब स्टेप नंबर कौन सा जाएगा इसके बाद? Sir step number three. Sir probability दो डिजिट में करना कि तीन में कि चार में? चार में करो भाई, चार में एक्यूरेट आंसर है। बाइनोमियल याद रखना, पुट ऑप्शन है यहाँ, है ना। आज प्राइस कितना है? आज प्राइस कितना है? आज प्राइस है पाँच सौ रुपए। आगे दो पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं, या तो हो सकता है छह सौ या तो हो सकता है चार सौ। तो बताओ सी यू कितना? याद रखना कंपैरिजन किससे करना है? एक्सरसाइज प्राइस। पुट ऑप्शन है एक बात, पाँच सौ तीस एक्सरसाइज प्राइस फाइव, ये तो जीरो नहीं, पुट ऑप्शन है तो ऐसे नहीं लिख सकते। अब सुनना, सुनोगे सुनोगे सी यू कैसे लिख सकते? पी यू लिखना पड़ेगा जीरो और पी डी लिखना पड़ेगा पाँच सौ तीस, पाँच सौ तीस माइनस चार सौ, वन थर्टी। अब मैं एक्सरसाइज प्राइस से कंपैरिजन करना पता नहीं है बार बार मैं क्यों बोल रहा हूँ। सर आप रिपीट करो चीजों को। हाँ रिपीट कर रहा हूँ ना यार, इसलिए क्योंकि आपकी एक बार में समझ में नहीं आती है, फिर एग्जाम में जाओगे और यहाँ गलती करोगे। Point five seven one seven, one minus point five seven one seven, तो sir point four two eight three. ठीक है, last step value of put option. Formula याद है? तो फॉर्मूला बनाते हैं। पी जीरो, पी जीरो मतलब पुट ऑप्शन का आज का वैल्यू। हालाँकि पी जीरो का मतलब वैल्यू ऑफ शेयर भी पढ़ाऊँगा मैं आगे, अभी तो यहाँ काम चलाऊं। Formula P U P, sir P U P plus P D one minus P divided by capital R. बिल्कुल सही बना सकते हैं फॉर्मूला, ऐसा थोड़ा ना। तो P U zero into point five seven one seven plus one three zero into point four two eight three divided by one point zero two eighty seven. तो one three zero into point four two eight three divided by one point zero two eighty seven, तो फाइनल आंसर आ गया रुपीस fifty four point one two. थक गया, मैं भी थक गया। तो सर क्वेश्चन, क्वेश्चन अगली क्लास में बाइनोमियल के क्वेश्चन होंगे जो एग्जाम में आए हुए, जो स्टडी मटेरियल में है। अभी कल अगली क्लास करने से पहले एक बार रिवीजन जरूर करोगे, ज़्यादा अच्छा। ठीक है जी। तो आज के लिए क्लास के लिए सफिशिएंट। सेकंड जो ब्रेक के बाद जो क्लास है ना वो इंपॉर्टेंट थी, प्लीज़ उसका रिवीजन कर लेना, वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। थैंक यू सो मच, कल मिलते हैं, कुछ अच्छा करेंगे। अब बोर नहीं होगे, अब प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल है। Okay bye.